नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल राठौर और आप सभी दोस्तों के साथ रूबरू हो रहा हूँ। हमारी आदरणीय दीदी निशा उज्जैनी जी के फेसबुक पेज से लाइव। तो जितने भी दोस्त जुड़ रहे हैं, आप सभी का थोड़ा सा मार्गदर्शन मुझे मिले। चूँकि आज का जो लाइव सेशन है वो हमारे बड़े भैया आदरणीय विनोद जी चंद्रवंशी जी पोलाय कला से बिलोंग करते हैं और राष्ट्रीय कवि है, युवा नेता हैं और राजनीतिज्ञ भी है काफ़ी हमारे एरिए के शाजापुर ज़िले से। लेकिन किसी कारणवश नेटवर्क की प्रॉब्लम के कारण दो तीन बार वो लाइव आए हैं और अचानक से डिस्कनेक्ट हो गया उनका कॉल और लाइट वाइट की भी समस्या उनके एरिया में चल रही है। तो आ, मैं आप सभी के साथ रूबरू हूँ उनके प्रतिनिधि के रूप में। तो निशा दीदी का आशीर्वाद जी स्वागत बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आप जितने भी लोग जुड़े हैं, आकस्मिक प्रोग्राम प्रोग्राम है, इसलिए मैं चाहूँगा कि जितने भी लोग जुड़ रहे हैं कृपया शेयर करें। और मैं कुछ नई पंक्तियाँ आपको सुनाऊँगा। पिछले लाइव सेशन लगभग पंद्रह दिन पहले मैं इस पेज से लाइव आ चुका हूँ, लेकिन दोबारा हिम्मत कर रहा हूँ आप सभी के प्रेम और स्नेह से। तो कोशिश करता हूँ कुछ अच्छी पंक्तियाँ आप तक पहुँचा सकूँ। अगर मेरी आवाज़ ठीक आ रही हो तो आप थोड़ा सा रिप्लाई में मुझे बताएं। आइए कुछ नई शायरियाँ आपको तहत से सुनाता हूँ, उसके बाद तरन्नुम, जैसा कि मुझे तरन्नुम में पढ़ने का बड़ी इच्छा होती है तो मैं ज़रूर आपको तरन्नुम से कुछ अच्छी शायरियाँ सुनाऊँगा। पहले कुछ तहत में सुनिएगा कि सब दोस्त मेरी शायरी की तारीफ़ बहुत करते हैं। आदरणीय राजेंद्र जी विश्वकर्मा साहब हमारे साहित्य परिषद ज़िला शाजापुर के संयोजक हैं, आदरणीय साहब भी जुड़ चुके हैं। मैं आपका भी बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ। सुनिएगा कुछ शायरियों से कि सब दोस्त मेरी शायरी की तारीफ़ बहुत करते हैं, सब दोस्त मेरी शायरी की तारीफ़ बहुत करते हैं, मतलब यही है कि तुम्हारी तारीफ़ बहुत करते हैं, मतलब यही है कि तुम्हारी तारीफ़ बहुत करते हैं और तुम्हारी तस्वीर से आंखें लाल कर लेता हूँ, तुम्हारी तस्वीर से आंखें लाल कर लेता हूँ, क्यों लोग मेरी आंखों की तारीफ़ बहुत करते हैं, क्यों लोग मेरी आंखों की तारीफ़ बहुत करते हैं। और कुछ सुनिएगा, जश्न रेख्ता दिल्ली से भी मैं पंक्तियाँ पढ़कर आया था, सुनिएगा कि तुम दिखती हो तो जिस्म में जाम सा लग जाता है, कवि गिरीश जी विद्रोही जी भी जुड़ चुके हैं और आदरणीय निशा उज्जैनी दीदी बहुत अच्छा प्रयास कर रही है। हम नव युवकों के लिए नव युगल नव कवि जो इस क्षेत्र में उभर रहे हैं साहित्य के क्षेत्र में और वरिष्ठ जन जो पूरे हिंदुस्तान में कहीं ना कहीं अपना वर्चस्व अपनी कविता और शायरी के माध्यम से पहुंचा चुके हैं, उन लोगों को उन्होंने प्लेटफॉर्म दिया है। बहुत अच्छा अग्रणी प्रयास है और आंगनवाड़ी में एक अच्छे ओहदे पर कार्य करती है और बहुत ही अभी कोरोना काल के दौरान बहुत अच्छा काम उन्होंने करके दिखाया है और घर घर जाकर सर्वे कर रही है, तो तारीफ़ काबिल उनका कार्य इस समय चल रहा है। सुनिएगा, मैं शायरी सुनाने के लिए आपके साथ बैठा हूँ। आदरणीय राजेंद्र जी विश्वकर्मा साहब भी जुड़े हैं, बहुत बहुत आभार, धन्यवाद आपका। सुनिएगा कि तुम दिखती हो तो जिस्म में जाम सा लग जाता है। राजेश जी राठौर साहब बहुत बहुत धन्यवाद, आप भी जुड़ गए हैं। कि तुम दिखती हो तो जिस्म में जाम सा लग जाता है, क्या छुपाऊं खुद चेहरा आम सा लग जाता है, और तुम्हें बस एक फ़ोटो शेयर ही तो करना है, तुम्हें बस एक फ़ोटो शेयर ही तो करना है, मेरी जान इन आँखों को आराम सा लग जाता है, मेरी जान इन आँखों को आराम सा लग जाता है। अनुराग आंजना सेठ हमारे शिष्य हैं, वो भी जुड़ चुके हैं। स्कूल के टीचर के सिलसिले में अध्यापक हूँ तो काफ़ी लोग जुड़े हैं। आइए स्वागत करता हूँ। आदरणीय जगदीश जी गुजर साहब भी जुड़े हैं, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। नवोदित नहीं, अच्छा नाम अच्छा काम कर रहे हैं जी। <laughs> बिल्कुल, मैं नवोदित तो नहीं हूँ, लगभग ट्वेंटी सेवन ईयर की एज है मेरी और लगभग दस बारह सालों से मैं कविता पाठ कर रहा हूँ मंचों पर, लेकिन वो बड़ा प्लेटफार्म मुझे अभी तक नहीं मिला है। लेकिन ये धीरे धीरे ये एक दो साल थे हमारे पास जिसमें थोड़ा सा हम नाम कमा सकते थे, लेकिन कोई बात नहीं है, आने वाला समय में हमारा है और हम जैसे दोस्तों का है जो अच्छी कविता पाठ कर रहे हैं आज के दौर में। जी सुनिएगा, मैं आपको कविता सुनाता हूँ। कुछ पंक्तियाँ और सुन सुनते हैं तहत से कि इश्क का हर फैसला छोड़ा तुम पर है, इश्क का हर फैसला छोड़ा तुम पर है, तुमने जैसा सोचा है वैसा तुम पर है, इश्क का हर फैसला छोड़ा तुम पर है, तुमने जैसा सोचा है वैसा तुम पर है, और हाथ में पत्थर है तो सोचा पागल हूँ, हाथ में पत्थर है तो सोचा पागल हूँ, ये ख्याल मत लाना गुस्सा तुम पर है, ये ख्याल मत लाना गुस्सा तुम पर है। और कुछ पंक्तियाँ आपको सुनाता हूँ जो किसी भी लाइव सेशन के माध्यम से आप तक नहीं पहुँची हैं। विशेष रूप से पहली बार इस लाइव सेशन में ये नई शायरियाँ आप तक पहुँचा रहा हूँ। सुनिएगा कि घर के अंदर कैद हो उजाले थोड़ी देखे हैं, घर के अंदर कैद हो, उजाले थोड़ी देखे। विनोद गगरानी जी भी, जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत करता हूँ कि घर के अंदर कैद हो, उजाले थोड़ी देखे हैं। हमने जहन से इतने भी काले थोड़ी देखे हैं। हमने जहन से इतने भी काले थोड़ी देखे हैं और सिर्फ़ शायरियाँ पड़ी है मेरी, याद किया है मुझको। सिर्फ़ शायरियाँ पड़ी है मेरी, याद किया है मुझको। तुमने मेरी आँखों के छाले थोड़ी देखे हैं। तुमने मेरी आँखों के छाले थोड़ी देखे हैं। आइए ये तहद में कुछ शायरियाँ थी जो अब तक पहुँचाना चाह रहा था। आइए कुछ तरन्नुम से बात करता हूँ, जैसा कि थोड़ी सी लोकप्रियता मेरी तरन्नुम के माध्यम से आप लोगों तक है। सुनिएगा कुछ नई पुरानी पंक्तियाँ। नई पंक्तियाँ आपको ज़रूर सुनाऊँगा, जो किसी भी आपको लाइव सेशन में नहीं मिली होगी। कुछ पुरानी पंक्तियों से बात शुरू करता हूँ, उसके बाद एक बहुत अच्छा किस्सा सुनाऊँगा। सुनिएगा, एक महत्वपूर्ण किस्सा की शायरी कैसे लिखी जाती है और किस्से का एक दूसरा बंद भी मैंने लिखा है, सुनिएगा। किस्सा, पहला किस्सा क्या होता है, शायरी कैसे लिखी जाती है? हमारी दी हुई वो एक किताब का किस्सा। हमारी दी हुई वो एक किताब का किस्सा। संजीव सहर जी, प्रंसु पाल जी, नितेश परिहार जी, अरुणेश विश्वकर्मा जी, कवि बलराम बल्लू जी, बहुत लोग, काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं। आइए तरन्नुम से कुछ पंक्तियाँ सुनाता हूँ। हमारी दी हुई वो एक किताब का किस्सा, मेरे सवाल तुम्हारे जवाब का किस्सा, और शायरी यूँ ही निकलती नहीं दिल से मेरे, तुम्हें पता ही है फेंके गुलाब का किस्सा, तुम्हें पता ही है फेंके गुलाब का किस्सा। वीरेंद्र झा हास्य कवि महोदय जुड़ चुके हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। सुनिएगा, एक और किस्सा सुनाता हूँ मैं, किस्सा वर्जन टू, कि तेरी आवाज़ मेरी उस पुकार का किस्सा, तेरी आवाज़ मेरी उस पुकार का किस्सा, हमारे बीच पड़ी उस दरार का किस्सा, खुद बीमार एक हफ्ते तक रहा था मैं, खुद बीमार एक हफ़्ते तक रहा था मैं। सुन कर के तुम्हारी उस बुखार का किस्सा। सुन कर के तुम्हारी उस बुखार का किस्सा। और कुछ नई पंक्तियाँ सुनाऊँ उसके पहले। सुनिएगा कुछ और पंक्तियाँ जो हमारी आदरणीय निशा दीदी को बहुत पसंद है और उन्होंने अपने फेसबुक पेज से इस शायरी के वीडियो को शेयर भी किया था, आप सब लोग जानते हैं। तो सुनिएगा, मैं वो पंक्तियाँ ज़रूर सुनाऊँगा, उसके बाद अपना काव्य पाठ शुरू करूँगा। कि तम <clears throat> हमसे एक और ये रुसवाई संभाली न गई। उसके पहले कुछ पंक्तियाँ। कि तमाम लोगों से एक बात छुपाई ना गई। घर के तमाम लोगों से एक बात छुपाई होगी। घर के लोगों से ये बात छुपाई होगी। संग दुपट्टे के कुर्ती भी भिगाई होगी। और फिर से नाराज़ हुए होंगे तेरे घर वाले। आज फिर तुमने घर की चाय जलाई होगी। आज फिर तुमने घर की चाय जलाई होगी। बहुत बहुत धन्यवाद नितेश परिहार जी, अरुण अरुणेश विश्वकर्मा जी, वीरेन झा जी, बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं। आपका बहुत स्नेह, बहुत बहुत धन्यवाद। आइए कुछ और पंक्तियाँ सुनाता हूँ। ऐसी पंक्तियाँ सुनाता हूँ जो शायद अभी तक मैंने किसी भी लाइव सेशन में नहीं सुनाई हैं। सुनिएगा। तुम्हारी आँख के कतरे में जो काजल होगा, तुम्हारी आँख के कतरे में जो काजल होगा, तुम्हें पता नहीं वो किस तरह घायल होगा। और तुमसे जो प्यार करे कैसे संवर सकता है, तुमसे जो प्यार करे कैसे संवर सकता है, उसके हिस्से में लिखा है कि वो पागल होगा।
उसके हिस्से में लिखा है कि वो पागल होगा। और बहुत ही लोकप्रिय पंक्तियाँ जो आपके दिलों तक पहुँची है, सुनिएगा। जब कोई लड़की आपको सोशल मीडिया से ब्लॉक कर देती है तो आपकी क्या ख्वाहिशें, क्या इच्छाएँ होती हैं। जितने भी लोग जुड़े हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आइए सुनिएगा। हृदय की पीर तो सबको सुनानी पड़ती है, हृदय की पीर तो सबको सुनानी पड़ती है, तेरी तस्वीर सभी से छुपानी पड़ती है। और तुम्हारा क्या है, तुम तो दिन में भी सो लेते हो, तुम्हारा क्या है, तुम तो दिन में भी सो लेते हो, मुझे तो नींद की गोली भी खानी पड़ती है, मुझे तो नींद की गोली भी खानी पड़ती है। और सुनिएगा, मैंने जिस प्रेरणा के कारण कविता लिखी उस प्रेरणा को मैं सौंप रहा हूँ ये पंक्तियाँ। कहीं भी बैठी होगी तो सुन रही होगी, सुनिएगा। इस ज़माने की भीड़ में खो गई मीरा, इस ज़माने की भीड़ में खो गई मीरा, मुझे जगा कर लगता है सो गई मीरा। और दो साल हो गए हैं तुमसे बात किए, दो साल हो गए हैं तुमसे बात किए, मुझे लगता है किसी और की हो गई मीरा, मुझे लगता है किसी और की हो गई मीरा। और सुनिएगा, कुछ और पंक्तियाँ सुना सुनाता हूँ जो आप लोगों तक नहीं पहुँची है। तेरी मेरी तड़पन मेरी आँखों का इशारा सुन ले। बहुत लोग जुड़े हैं, आपके दिल तक पहुँचाता हूँ, सुनिएगा। मेरी तड़पन मेरी आँखों का इशारा सुन ले।